हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का YouTube channel Sri art gallery में। आज हम लोग जिस महत्वपूर्ण पॉइंट पर डिस्कस करेंगे वो EMRS की एग्ज़ाम के जो आंसर की है उसके परिप्रेक्ष्य में बात करेंगे। एग्ज़ाम के जो आंसर की आप लोगों के तमाम आप लोगों ने मिला भी लिए होंगे और मुझसे जो आप लोगों ने बहुत सारे रिक्वेस्ट किए कि आप इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कराएं। देखिए, पहली बात मैं आप सभी लोगों को बताना चाहता हूं कि मैं ये पेपर आप लोगों के माध्यम से ही प्राप्त करता हूं, क्योंकि मैं अब एग्ज़ाम में नहीं बैठता हूं और मेरा जो वर्क है वो आप लोग सभी लोग जानते हैं जो मुझसे जुड़े हुए हैं। तो जो भी ये पेपर आप लोगों के माध्यम से ही मुझे प्रोवाइड किए जाते हैं और उसी के ऊपर हम लोग डिस्कस करते हैं। मुझे पेपर किसी स्टूडेंट ने सेंड किया है और उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट किया कि इस क्वेश्चन पेपर को आप सॉल्व कराएं सर, और इसके जो सटीक आंसर की हैं उसको प्रोवाइड किया जाए। तो उनके रिक्वेस्ट पे मैं आज ये जो पीडीएफ आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, मैं उस पीडीएफ को मैं सॉल्व करूंगा। और मैं आप सभी लोगों को जितने भी फाइन आर्ट के कैंडिडेट हैं मैं सबको वाकिफ़ करना चाहता हूं कि जिनका भी EMRS की जो एग्ज़ाम 24 दिसंबर 2023 को थी मॉर्निंग शिफ्ट में, और सभी लोग जानते हैं कि इस पेपर का जो अपडेटिंग है वो क्या रही है। और मुझसे तमाम सवाल भी पुटअप किए गए कि इस पेपर को क्या कैंसिल किया जाएगा। तो आप सभी लोग सभी लोग अपने मत दे रहे हैं, बट EMRS के द्वारा कोई भी ऑफिशियल नोटिस नहीं जारी किया गया है कि ये जो वैकेंसी जो 24 दिसंबर 2023 को जो मिसलेनियस के अंतर्गत जो एग्ज़ाम हुए हैं, तो ऑल इंडिया लेवल पे ये एग्ज़ाम हुए हैं। और जो आप लोगों का एक सेंटर इलाहाबाद के कॉलेज पर जो पेपर का जो शेड्यूल है, जो पेपर लीक की जो न्यूज़ है, उसको ध्यान में रखते हुए अगर किसी भी प्रकार की कोई आपत्ति आती है, और जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा, तो मैं आप सभी लोगों को वाकिफ़ करना चाहता हूं कि जो देखिए मेरा जो ओपिनियन है ये किसी पर्टिकुलर एक सेंटर पर बात की जा रही है। तो ऑल इंडिया लेवल के जो बच्चे हैं वो तमाम सेंटरों पर गए हुए हैं और अपने एग्ज़ाम को कंडक्ट किए हैं। सभी जगहों पर ऐसी किसी प्रकार की कोई दिक्कत का सामना करने को नहीं मिला। तो इसके अकॉर्डिंग अगर EMRS अगर चाहेगा वो तो किसी एक सेंटर का जहां पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है उस एग्ज़ाम को रद्द करेगा। कहने का तात्पर्य कि पर्टिकुलर एक सेंटर के जो भी कैंडिडेट हैं उनके पेपर को रद्द किया जा सकता है, जहां पर बहुत ज़्यादा 90% ये चांसेस देखने को मिलते हैं और भी एग्ज़ामों के अकॉर्डिंग। तो आप जितने भी कैंडिडेट हैं अपने ध्यानपूर्वक शेड्यूल को रखिए। आगे जो भी ऑफिशियल डिसाइड किया जाएगा EMRS के द्वारा वो आप सभी लोगों के पास अपडेटेड जाएंगी। बट जिस पर हम लोग बहुत सारे एग्ज़ाम को हम लोग देख रहे हैं और एग्ज़ाम को कंडक्ट करा रहे हैं, आप सभी लोग अगर मुझसे जुड़े हैं तो वो सभी लोग आप लोग जानते होंगे। तो आगे जो अपडेटिंग होगी मैं आप सभी लोगों को बताऊंगा। बट जो 24 जो दिसंबर का जो पेपर हुआ है morning evening sorry morning shift में, तो हम लोग फाइन आर्ट के पेपर को आज एनालिसिस करेंगे और इस पे कौन-कौन से क्वेश्चनों पर आपत्तियां हो सकती हैं जब आप लोगों के ऑफिशियल आंसर की आएगा अगर इसी पेपर के अकॉर्डिंग, तो किस पर ऑब्जेक्शन होने की पूरी संभावनाएं बढ़ रही है। मैंने जो पेपर को सॉल्व किया है और पूरी आप लोगों को बताने की कोशिश करूंगा, और किसी भी पॉइंट में अगर दिक्कत होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो ये जो पेपर मुझे मिला है किसी स्टूडेंट के माध्यम से, आप लोगों के ही माध्यम से, आप भी उसमें से हो सकते हैं। तो आप लोग ध्यानपूर्वक इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करिए। अगर एग्ज़ाम रद्द होता है तो भी आप लोगों को एक एग्ज़ाम देने को मौका मिलेगा, बट उसके पहले आप लोगों के जो EMRS के द्वारा जो एग्ज़ाम हुए हैं, आप लोगों को शेड्यूल देखने को मिल चुका है कि एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, और उसी के अकॉर्डिंग आप लोग अपने सब्जेक्ट के पेपर को अच्छे से सॉल्व करेंगे। अगर एग्ज़ाम रद्द नहीं होता है, किसी एक सेंटर पर रद्द होता है, तो आप सभी लोग अपने आंसर की को बहुत ही अच्छे से अभी से प्रिपेयर कर लीजिए, और जब ऑफिशियल आंसर की आएगा ऑब्जेक्शन का तो आप लोग उस पर ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। उसकी पूरी 100% मैं प्रूफ आप लोगों को दूंगा कि कहाँ से क्या क्वेश्चन पुटअप होते हैं। पहली बात, आप सभी लोग ध्यानपूर्वक देखेंगे कि ये जो क्वेश्चन पेपर है, आप लोग किसी भी बुक और किसी भी एथेंटिक बुक का ही एनालिसिस करिएगा। हम किसी कुंजी और किसी भी नोट्स की बात नहीं करेंगे। हम जो भी NCERT बेस की जो भी एथेंटिक बुक है, जिसको आप लोग अपने अकॉर्डिंग प्रूफ भी दे सकते हैं, उसके परिप्रेक्ष्य में हम लोग बात करेंगे। और आप लोग जो भी क्वेश्चन को एनालिसिस करेंगे अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग एनालिसिस करेंगे। कौन सी बुक में क्या दिया है, कौन सी बुक में क्या नहीं दिया है, उसके अकॉर्डिंग आप लोग बात नहीं करेंगे। आप लोगों के सिलेबस के अकॉर्डिंग क्या टाइम ड्यूरेशन दिया गया है, हर एक इंट्रोडक्शन दिए गए हैं हर एक पार्ट के, उसी के अकॉर्डिंग आप लोग इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे।
और उसी के अकॉर्डिंग मैं आप सभी लोगों को दिखाने की भी कोशिश भी करूंगा। जितने भी लोग EMRS के सिलेबस हैं उसके अकॉर्डिंग अगर आप लोगों ने एनालिसिस किया है तो आप लोग अच्छे से समझने की कोशिश भी करेंगे। तो चलिए हम लोग आज के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं और आने वाले जो भी वैकेंसीज हैं, चाहे नेट JRF के एग्ज़ाम होने वाले हैं, चाहे उत्तर प्रदेश के लोक सेवा हो या नई शिक्षा सेवा चयन आयोग के द्वारा जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट कराने होने वाले हैं, या ऑल इंडिया लेवल के कोई भी फाइन आर्ट के एग्ज़ाम होने वाले हैं, उसमें आपके जो पैटर्न का जो शेड्यूल देखने को मिल रहा है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। मैं आप लोगों को इस एग्ज़ाम के माध्यम से, इस पेपर के माध्यम से आप सभी लोगों को अवगत कराना चाहता हूं कि जिस प्रकार से CBSE ने जो ऐसा नेट JRF के पेपर को कंडक्ट कराता है और उसमें इमेज माध्यम से जो भी पैटर्न आप लोगों को देखने को मिले हैं, उसी के अकॉर्डिंग इन्होंने अपने शेड्यूल को भी कंडक्ट कराया है और इमेज बेस्ड क्वेश्चन भी पुटअप किए जा रहे हैं। तो जितने भी विजुअल आर्ट के कैंडिडेट हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अब आप लोग थ्योरेटिकल बेस पर अपने क्वेश्चन को एनालिसिस करिए और अच्छे से तैयारी को रखिए, क्योंकि हर एक बोर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभा रहा है। तो आइए हम लोग पहले क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन पेपर आप लोगों के स्क्रीन पर है और सभी लोगों से निवेदन करता हूं कि अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे और किसी प्रकार की कोई अन्यथा बातें नहीं होंगी। ये जो क्वेश्चन पेपर जिन्होंने भेजा है उनको थैंकफुल, और मैं आप लोगों के सामने सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। बहुत लोग आप लोगों ने सॉल्व भी कर लिया होगा, लेकिन बट मेरे अकॉर्डिंग आप लोगों के रिक्वेस्ट थी तो मैं इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। अपनी तरफ से 100% देने की कोशिश करूंगा और मुझसे कहीं भी चूक हो जाए तो आप लोग कमेंट करिएगा। देखिए जो ये क्वेश्चन पेपर आया हुआ है उसका जो 51 नंबर का, सॉरी 41 नंबर का जो क्वेश्चन है वो आप लोगों के सब्जेक्ट से रिलेटेड है और आर्ट पेपर का है। देखिए यहाँ पर जो 41 नंबर का क्वेश्चन है कह रहा है कि जहांगीर के शासनकाल के चित्रों की किनारियाँ, याद रखिएगा किनारियाँ की बात कह रहा है। किनारियाँ आप लोगों ने देखा होगा कि जब मिनिएचर पेंटिंग हम लोगों ने देखा आ, मुगल काल में, तो वहाँ पर जो भी होते थे उनके जो बॉर्डर होते थे, जिनको हम लोग किनारियाँ भी कहते हैं, बॉर्डर भी कहते हैं, तो उसके ऊपर क्या होता था कि बेल बूटे, तमाम तरह के कलाकृतियाँ हमें देखने को मिलती थी। और उसी के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन पुटअप किया जा रहा है कि जहांगीर के शासनकाल में, आप सभी लोग जानते हैं कि मुगल काल में जो जहांगीर का शासनकाल था बहुत इंपॉर्टेंट था और स्वर्ण काल भी मुगल काल के चित्रों का माना जाता है। और जहांगीर एक ऐसे चित्रकार, एक ऐसे पारखी कलाकार थे जिनके शासनकाल में, जिनके दरबार में रहने वाले चित्रकार भी बहुत ही उच्च कोटि के दर्जा प्राप्त कलाकार माने जाते हैं। और उसी के अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन पुटअप किया जा रहा है कि जहांगीर के शासनकाल के चित्रों की किनारियां सुनहरे रंग फूल पत्तियों से सुसज्जित होते थे, जिन्हें कहा जाता था। तो आप सभी लोग जानते हैं और नहीं भी जानते होंगे तो थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखेंगे कि उनके जो किनारियां होती थी, अगर चित्र के जो बॉर्डर होते थे उनको बहुत ही खूबसूरती से सुनहरे रंगों से सजाया जाता था और उनको हम लोग क्या कहते थे, उनको हम लोग कहते थे हाशियाँ। मुगलिया भाषा में हम लोग उसको हाशियाँ कहते थे। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा थ्री। हाशिए को आप लोग सही करेंगे। यहाँ पर किनारी शब्द दिया गया है, तरह क्या दिया, और वसली आप लोग जानते हैं कि एक वसली कागज होता था और मिनिएचर पेंटिंग जो भी बनती थी इस वसली पेपर पे भी देखने को हम लोग मिलती है। तो इसका बेस्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम लोग क्वेश्चन पर बात करें, क्वेश्चन है 42 नंबर का, चोलकालीन जो देवी की मूर्ति है वो वर्तमान में किस संग्रहालय में स्थित है? तो आप सभी लोग जानते हैं, आप लोगों के सिलेबस के अकॉर्डिंग जब इंट्रोडक्शन ऑफ स्कल्पचर पढ़ेंगे तो वहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा देवी की मूर्ति। और ये मूर्ति वर्तमान में कहाँ पर संग्रहित है? तो वे राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो टू हो जाएगा। याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए जिस क्वेश्चन पर आपत्तियां होंगी उस पर मैं सॉरी हाईलाइटेड करने की कोशिश करूंगा। नेक्स्ट 43 नंबर का क्वेश्चन है और आप सभी लोगों को बता दूं अगर जिसको पसंद ना आएगा तो आप लोग स्किप करके चले जाइएगा, ओके। बट अगर जो भी ध्यानपूर्वक इस क्वेश्चन को देखेगा तो यहाँ से कुछ सीख कर जाएगा। 43 नंबर का क्वेश्चन है कि इनमें से किस बंधक का प्रयोग टेम्परा में नहीं किया जाता है। आप यहाँ पर ऑप्शन दिया दिया गया है टेम्परा में नहीं किया जाता है, और क्या दिया है, प्रयोग टेम्परा में नहीं किया जाता है। टेम्परा एक माध्यम होता था, जबकि आप लोग सभी लोग प्राचीन काल में देखते थे कि इस माध्यम में कार्य करना किसी भी चित्रकार के लिए बहुत ही कुशलतापूर्वक कार्य होता था और इस कार्य में बहुत ही जटिलता से कार्य किया जाता था। जो भी इसमें कुछ वर्क किए होंगे कैंडिडेट वो जानते भी होंगे। तो इसका जो वर्क होता था बहुत ही टफ होता था, जो कि आज पूरी तरह से बंद हो गया है। इसके जगह पे हम लोग गॉजेस का भी प्रयोग कर लेते हैं। लेकिन ये टेम्परा जो में नहीं प्रयोग होता था, और यहाँ पर देखते हैं क्या दिया ऑप्शन में, अंडे की जर्दी, मोम, बबूल गोंद और सरेस। ये जो भी माध्यम होते थे ये सभी मिलाकर ये क्या होते थे, टेम्परा में प्रयोग होते थे, क्योंकि जो पिगमेंट होते थे वो बढ़ने की बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाते थे। तो इसमें जो मोम होता था, जो वैक्स होती थी, उसका प्रयोग नहीं किया जाता। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो टू हो जाएगा। नेक्स्ट 44 नंबर के क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है कि निम्न में से किस रंग का तान सबसे गहरा होता है। यहाँ पर तान कहने का क्या तात्पर्य है, टोन।
रंग का सबसे गहरा होता है, सभी लोग जानते हैं। जो भी फंडामेंटल ऑफ आर्ट के क्लास को आप लोगों ने ज्वाइन किया होगा तो वहाँ पर आप लोगों ने समझने की कोशिश किया होगा कि वाइट कलर से क्या होता है कि घनत्व का जो डेंसिटी होती है क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। और जब हम डार्कनेस को लाते हैं तो डेंसिटी क्या होती है, कम हो जाती है। और यहाँ पर अगर हम लोग डेंसिटी की बात करें तो यहाँ पर वाइट दिया है, नारंगी दिया है, पीला दिया है, इससे क्या होता है, इसमें ब्राइटनेस आती है, टोन। लेकिन यहाँ पर गहरा की बात किया जाता है, डार्कनेस, तो राइट आंसर इज ब्लू, नीला रंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि निम्न में से किस सतह पर अजंता की गुफा चित्रण नहीं हुआ है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नहीं हुआ है। किस पर नहीं हुआ? स्तंभ पर, छत पर, दीवार पर, जमीन पर। तो इन सभी पर आप लोगों को देखने को मिलता है, लेकिन जमीन पर देखने को नहीं मिलता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? फोर हो जाएगा। जमीन पर अजंता की गुफा का चित्रण नहीं हुआ है। नेक्स्ट फोर्टी सिक्स नंबर का क्वेश्चन है कि लक्ष्मी नारायण मंदिर खजुराहो की शैली है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों के सिलेबस के अकॉर्डिंग। लक्ष्मी नारायण मंदिर और कहाँ की? खजुराहो। खजुराहो की कंदरिया महादेव मंदिर में इसको आप लोग निर्मित देखते हैं। और ये जो शैली की बात किया जा रहा है, कौन सी शैली थी? मथुरा शैली, पाल शैली, चंदेल शैली या गांधार शैली। तो इनमें से ये, ये, ये नहीं थी। और जो भी मध्य प्रदेश में शैली का जो काफ़ी विकास देखने को मिला वो चंदेल शासकों के शासनकाल में, और इनके शासनकाल में जो शैली का विकास हुआ उसको हम लोग चंदेल शैली कहते हैं। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो थ्री हो जाएगा। फोर्टी सेवन नंबर का क्वेश्चन है कि निम्न में से किस शैली में बुद्ध को मानवाकृति में दिखाए, दिखाने जाने लगा, अर्थात मानवाकृति में पुरुष के रूप में किस दिखाया जाना। शुंग काल में क्या होता था कि बुद्ध की मूर्ति को क्या होता था कि राजसी वैभव में दिखाने की कोशिश किया गया। सिंधु सभ्यता में ऐसा कोई उल्लेख नहीं था, मौर्य काल में ऐसा कोई उल्लेख नहीं था। तो मानवीय कृतियों में ये जो हमारी मथुरा शैली है इसमें दिखाया जाने लगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट फोर्टी एट नंबर का क्वेश्चन है। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आए हुए हैं। हम बहुत न तो टफ कह सकते हैं और न तो बहुत इजी कह सकते हैं। मॉडरेट पेपर है, पेपर का कंडीशन बहुत ही अच्छा है। जो भी लोग अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं थ्योरेटिकल, वो पेपर को सॉल्व कर ले जाएंगे। और जो भी मैं प्रैक्टिस कराता हूँ आप लोग सभी लोग वाकिफ हैं, मुझे कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। ध्यानपूर्वक देखिए कौन सा कलात्मक क्रियाकलाप सिंधु घाटी सभ्यता के विभिन्न स्थलों में नहीं पाया गया है। यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता जो कि सबसे पुरानी सभ्यताओं में से एक मानी जाती है, और यहाँ से जो भी हमें उत्खनन में प्राप्त होने वाले जो साक्ष्य थे उन्हीं के आधार पर हमें हिस्ट्री ऑफ आर्ट के जो भी पार्ट हमें देखने को मिले हैं। यहाँ पर आभूषण, मृतभांड कर्म, मूर्तिकला और चित्रकला की बात कही जा रही है। तो यहाँ पर सिंधु सभ्यता के विभिन्न स्थलों में नहीं पाया गया है, तो इसमें क्या नहीं पाया गया है? तो चित्रकला के अवशेष। मृतभांडों के ऊपर जो चित्र हमें देखने को मिले हैं वो आलेखन के माध्यम से पड़ा, लेकिन चित्रकला के जो साक्ष्य नहीं पाए गए हैं तो वो चित्रकला, राइट आंसर जो होगी वो फोर हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है फोर्टी नाइन नंबर का, हड़प्पा की सामाजिक व्यवस्था थी। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, हड़प्पा की जो सामाजिक व्यवस्था की बात की जा रही है, पूंजीवादी, जाति और वर्ण आधारित, समानाधिकारवादी या दास श्रम आधारित। हड़प्पा की जो सामाजिक व्यवस्था थी, आप सभी लोग जानते हैं कि हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता मानी जाती है और यहाँ पर रहने वाले सभी लोग जो थे वो अपने कार्य में दक्ष थे। और ये जो क्वेश्चन है आप लोगों को सामाजिक व्यवस्था की बात किया जाए तो जाति और वर्ण आधारित व्यवस्था क्या थी, पूंजीवादी क्या व्यवस्था थी, समानाधिकारवादी थी, ये तो समानवादी अधिकार, दास आधारित, इसका जो बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा टू, क्योंकि जाति और वर्ण आधारित थी, क्योंकि हर एक वर्ण में विभाजित थे। जो स्वर्णकार थे स्वर्ण का कार्य करते थे, जो कुली वर्ग थे कुली का काम करते थे, जो राजमिस्त्री थे वो राज, तो वर्ण आधारित व्यवस्था थी। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है, जो व्यापार के कैंडिडेट थे वो व्यापार करते थे, जो राजसी वैभव का कार्य करते थे राजसी थे। तो यहाँ पर जाति और वर्ण आधारित व्यवस्था पर हम लोग जा सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो टू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि चोलकालीन नटराज की मूर्ति में शिव की भंगिमा को दर्शाया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, चोलकालीन नटराज की मूर्ति शिव की भंगिमा है। यहाँ पर शिव की भंगिमा और नटराज की मूर्ति की बात किया जाता है तो नटराज की मूर्ति जो है वो तांडव मुद्रा में है। क्या है? तांडव मुद्रा में। और तांडव मुद्रा में क्या होता है, जो भंगिमा है वो कई तरह की वर्तुकाल बनते हैं, अर्थात इसमें किसी एक पार्टिकुलर नहीं, बहुत सारे वक्र आप लोगों को देखने को मिलेंगे, क्योंकि तांडव की मुद्रा ही है। और तांडव की मुद्रा में जो हमारा भंगिमा बनती है उसको हम लोग कहते हैं अतिभंग मुद्रा, क्योंकि इसमें कई मुद्राएं बनती हैं। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो अतिभंग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर अगर बात करें हम लोग, राग हिंडोल नामक चित्र जिस दक्कनी शैली से संबंधित संबंध रखता है वह है। देखिए इस क्वेश्चन पर आप लोग अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग बात करेंगे, आप सभी लोग जानते हैं, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो अहमदनगर हो जाएगा। अगर इस क्वेश्चन पे, क्योंकि जो राग हिंडोला है नामक चित्र जिस दक्कनी शैली से संबंधित है, आप लोगों के सिलेबस के अकॉर्डिंग है, लेकिन आप लोग इस क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन करने की अगर ठान लेंगे तो ठान उसकी प्रूफ मैं दूंगा। इसमें दो क्वेश्चन राइट हो सकते हैं आंसर, अहमदनगर और बीजापुर। जो कैंडिडेट बीजापुर को भी टिक करेगा उसको 100% मैं प्रूफ दूंगा, क्योंकि जो बीजापुर और अहमदनगर में जो शैली, जो दक्कनी शैली का विकास हुआ, वहाँ पर ये जो राग हिंडोला के जो चित्र देखने को मिलते हैं उसको इन दोनों से रिलेटेड माना जाता है। बट अगर जो कमीशन है, अगर कमीशन बीजापुर को टिक कर देता है तब तो जान लीजिए कि आप 100% अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग भी आप लोग उनको चैलेंज करेंगे। अगर आप लोग ठान लेंगे कि इस क्वेश्चन पर हमें चैलेंज करना है तो उसका प्रूफ मैं दूंगा। इसका बेस्ट ऑप्शन जो होगा आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग और कमीशन 100% इसका राइट आंसर जो करेगा वो 3 को ही करेगा, अहमदनगर। लेकिन मैंने जो कहा उसको समझने की कोशिश करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 52 नंबर का क्वेश्चन कि राग हिंडोल चित्र में गुंबदों पर बेलबीटों के काम से सुसज्जित पृष्ठभूमि जिस शैली का प्रभाव प्रदर्शित करती है वह है। देखिए इस क्वेश्चन पे भी ऑब्जेक्शन हो जाएंगे, क्योंकि जो दक्कनी शैली में जो राग हिंडोला के जो चित्र हमें देखने को मिलते हैं, चाहे पर्सियन शैली में, फारसी शैली में, मुगलिया शैली में, यहाँ पे तमाम शैलियाँ, मतलब इनमें मिश्रित शैली का प्रयोग देखने को मिलता है। तो अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग अगर इसका बेस्ट ऑप्शन अगर चुनेंगे, इस क्वेश्चन पे भी ऑब्जेक्शन हो सकते हैं। और मैंने कहा कि प्रूफ मैं दूंगा। राग हिंडोला चित्र में गुंबदों पर बेल बीटों के काम से सुसज्जित पृष्ठभूमि जिस शैली का प्रभाव प्रदर्शित करता है वह होगी। तो यहाँ पर जो सबसे बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा वो फारसी शैली हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पर तुर्की शैली भी दिया गया है और मुगलिया शैली भी दिया तो ऑब्जेक्शन होने की पूरी संभावनाएं हैं, ठीक है। क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया कि जो दक्कनी शैली में ये जो राग हिंडोला से संबंधित जहाँ पर शासकों के शासनकाल में जो चित्र बने वहाँ पर मिश्रित शैली का हमें प्रयोग देखने को मिलता है, चाहे वो मुगलिया हो, चाहे तुर्की हो, चाहे वो फारसी हो, देखने को मिलता है। लेकिन बेस्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो 2 हो जाएगा। अगर इसके अकॉर्डिंग अगर दूसरा ऑप्शन चुन करता है कमीशन तो आप ऑब्जेक्शन करेंगे, क्योंकि जो पेपर दिया गया है जिन बच्चों से, उन्होंने इस बात का उल्लेख भी किया है कि ऑब्जेक्शन के जो भी क्वेश्चन होंगे सर वहाँ पर डिस्कस करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर अगर हम लोग बात करें, क्वेश्चन है कि जहांगीर मैडोना की तस्वीर पकड़े हुए नामक चित्र के चित्रकार थे। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जहांगीर के शासनकाल में ये चित्र बने और जो भी विदेशी लोग आए थे जो जहांगीर के शासनकाल में चित्र दिए मैडोना से, जो कि यूरोपीय प्रभाव यहाँ पर देखने को मिलता है, तो ये जो निर्मित किया गया था उन्हीं चित्रों में से जो यूरोपीय कलाकारों के द्वारा जो चित्र हमें प्राप्त हुए थे जहांगीर के शासनकाल में, उन्हीं से रिलेटेड जो इनका जो चित्र बनाया था वो अबुल हसन ने बनाया था। राइट आंसर हो जाएगा फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर अगर बात करें हम लोग, इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर देते हैं, ठीक है। क्वेश्चन ये रहा कि किस नदी के तट पर हड़प्पा समृद्ध हुआ। यहाँ पर हड़प्पा जो समृद्ध हुआ किस नदी के तट पर, तो वो थी रावी नदी। राइट आंसर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। नेक्स्ट 55 नंबर के क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन जरा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर क्वेश्चन है, यहाँ पर किया भी गया है कि प्रथम, ये जिनका भी क्वेश्चन पेपर हो वो आप लोग मिला लेंगे। सातवाहन काल की अजंता की गुफाएं नहीं हैं, यहाँ पर याद रखिएगा नहीं पुटअप किया गया और अजंता की बात की जा रही है, और प्रथम जो है वो सातवाहन काल की बात की जा रही है। तो यहाँ पर जो देखिए किसी ने लिखा भी है 200 से 300, तो ये जो दिया गया है ये क्या है कि सातवाहनों का शासन काल माना जाता है 200 से 300। किसी बच्चे ने ये जो किया है वो सही किया है, अपना गेस लगाया है, तो 200 से 300 लगाया गया है, तो सातवाहनों का शासन काल था। यहाँ पर अगर हम लोग गुफा की बात करें तो देखिए जो सबसे प्राचीन गुफा मानी गई है, ये देखिए यहाँ पर 10वीं गुफा मानी गई है, 9वीं गुफा मानी गई है, तो इस पे तो आप लोग 100% ये क्या है, नहीं है, तो ये नहीं है। अब आया 12वीं गुफा और 14वीं गुफा। देखिए ये जो गुफा है 9वीं गुफा और 10वीं गुफा, ये कौन सी गुफा है, ये चैत्य गुफा है। और चैत्य गुफा जो होती है वो प्रार्थना गृह होती है। और स्वाभाविक सी बात है, मैं आप लोगों को बताया भी था और आप लोगों को डिस्कशन भी कराया था कि यहाँ पर जो चैत्य होते थे, चैत्यों से रिलेटेड आप लोगों को क्या देखने को मिलते थे, बिहार भी देखने को मिलते थे। और इसी बिहार में क्या होते थे, बौद्ध भिक्षु निवास करते थे, रहते थे। तो हर एक चैत्य के साथ एक आप लोगों को बिहार देखने को मिला। अगर हम लोग 12वीं नंबर की बात करें तो ये क्या है, बिहार गुफा है।
और ये बारह नंबर की जो बिहार गुफा है ये सबसे प्राचीन मानी जाती है। और ये किससे रिलेटेड है? ये गुफा संख्या जो दस है इसी के जस्ट बगल में ये निर्मित है। और दसवीं से रिलेटेड जो गुफा, ये जो गुफा संख्या दसवीं है इसी से रिलेटेड ये बारहवीं गुफा सटी हुई है। और ये गुफा जो है वो सबसे प्राचीन गुफा है, तो ये भी होगी नहीं। और इसमें जो चौदहवीं गुफा है ये सबसे बाद में देखने को मिलती है, जो कि अभी तक इसके साक्ष्य भी हमें अपूर्ण अवस्था में प्राप्त होते हैं। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए, हंड्रेड परसेंट। अगर इसके ऊपर भी अगर कमीशन किसी दूसरे पे जाता है तो साक्ष्य मैं दूंगा, आप लोगों को कोई भी साक्ष्य जो होगा मैं दूंगा, और वो भी ऑथेंटिक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो चौदहवीं हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर हम लोग बात करें, आप लोग डरिएगा नहीं, जिनका भी होगा, जो भी आप लोगों को शेड्यूल चाहिए, जो भी साक्ष्य चाहिए मैं दूंगा आप लोगों को ऑथेंटिक साक्ष्य। निम्न में से कौन सी शैली पहाड़ी शैली नहीं है? यहाँ पर ऑप्शन है पहाड़ी शैली नहीं है, किशनगढ़, बसोहली, कुल्ली और कांगड़ा। तो सभी लोग जानते हैं कि ये जो किशनगढ़ है ये राजस्थान की है। राइट आंसर जो हो जाएगा वो ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी लोग ध्यानपूर्वक देखेंगे, जिन्होंने कहा था कि ऑब्जेक्शन वाले क्वेश्चनों को सर जरूर बताइएगा, तो आप लोग अपने मिलाते जाइएगा और अपने क्वेश्चन पे गोले करते जाइएगा। कौन सा कथन, उसके बाद आप फिर पूछेंगे तो मेरे पास इतना टाइम नहीं रहता है। कौन सा कथन हिंदू घाट सॉरी सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में सही है? यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, सही है। वे पशुपति की पूजा करते थे? बिल्कुल करते थे। संस्कृति आमतौर पर स्थिर थी? बिल्कुल नहीं थी। संस्कृति भिन्न भिन्न संस्कृतियाँ देखने को मिलती हैं। और मैंने बताया था आप लोगों को जाति और वर्ण व्यवस्था पर आधारित थे और सभी वर्ग के लोग भिन्न भिन्न जातियों के भिन्न भिन्न धर्मों से रिलेटेड थे। और वहाँ पर वर्ण व्यवस्था कोई स्त्री के, के पशुपति की पूजा करता था, तो तमाम देखने को हम लोग डिस्कस बाद में करेंगे, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो संस्कृति आमतौर पर स्थिर थी नहीं थी। घोड़े की बलि चढ़ाना प्रचलित था? बिल्कुल नहीं था। क्या गाय का पूज्य होता था? गाय के तो साक्ष्य मिले ही नहीं, तो ये ऑप्शन में होगा ना, तो हंड्रेड परसेंट क्या होगा, ए राइट हो जाएगा। और इसी से रिलेटेड आपको जाति और वर्ण व्यवस्था भी मैंने बताया। आपके क्वेश्चन में ही कुछ आप लोगों को क्लू देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और मैंने कहा भी प्रूफ भी मैं दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात किया जाए, यहाँ पे थोड़ा सा ये बड़ा क्वेश्चन है, चलिए इसको मैं सॉल्व कर लेता हूँ। क्वेश्चन है कि थोड़ा सा और, तो आप परेशान मत होइएगा। देखिए, मेवाड़ शैली की उत्पत्ति चावंड में चित्रित रागमाला चित्रों से मानी जाती है। यह 1605 में है, जिसके चित्रकार थे। नेट जेआरएफ में क्वेश्चन पुटअप किया गया था, याद रखेंगे। आई थिंक ये लगभग 2013 या 14 के क्वेश्चन है, 2013 या 14 में ये क्वेश्चन पुटअप किया गया था आई थिंक, आप लोग देख लीजिएगा। सेम नेक्स्ट जेआरएफ का क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा निसारदीन हो जाएगा, क्योंकि यहीं से ये जो जो है ये प्रारंभ हो जाती है शैली, और इसके प्रमुख जो चित्र है रागमाला है। 1605 की बार बार उल्लेख होता है। राइट आंसर 3 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा एकमात्र स्थल है जहां किलाबंदी नहीं है? आप लोग जानते हैं किलाबंदी मतलब सुरक्षित अवस्था में जो हमें क्षेत्र देखने को मिले हैं, चाहे वो आप लोगों ने हड़प्पा का देखा, मोहनजोदड़ो का देखा, कालीबंगा का देखा, ये सारे जो क्षेत्र थे ये सभी टीलों से घिरे हुए थे, अर्थात सुरक्षित अवस्था में देखने को मिलते हैं। तो इसका बेस्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो चन्हुदड़ो हो जाएगा, राइट आंसर 2 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मूर्तिकार डीपी राय चौधरी की मूर्ति श्रम की विजय ट्रम्प ऑफ लेबर में कुल कितने मानवाकृति को दिखाया गया है? यहाँ पर मानवाकृति है जिनकी सबसे अच्छी जो मांसपेशियों का सुडौलता डीपी राय चौधरी जी के द्वारा इस मूर्ति में दिखाया गया है, जो एक बहुत बड़े चट्टान को जो लकड़ी के ठुंडे से मतलब इतनी परिश्रम करके इसको दिखाने का प्रयास किया गया है। क्यों? क्योंकि उन्होंने मांसपेशियों के ऊपर विशेष रूप से ध्यान दिया। और इसमें जो श्रमिक वर्ग हैं वो कितने हैं? तो टोटल 4 लोग हैं। राइट आंसर हो जाएगा 3 हो जाएगा। आप लोग ये मत समझिएगा 4 मानवाकृतियां हैं, ऑप्शन जो हो जाएगा वो 3 हो जाएगा, नहीं तो अभी कमेंट बहुत ज़्यादा आप लोग कर देते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुगल लघु चित्रकला शैली का विकास हुआ। सभी लोग जानते हैं, आप आप लोग सिलेबस को उठाइए और आप लोगों को देखने को मिल जाएगा कि मुगल लघु चित्रकला की, की का विकास जो ड्यूरेशन जो उसमें दिया गया है वो किसके अकॉर्डिंग दिया गया है, पंद्रहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी के शुरू तक, चौदहवीं से सत्रहवीं शताब्दी के अंत तक, सोलहवीं के सोलहवीं से मध्य उन्नीसवीं शताब्दी तक, या पंद्रहवीं से अठारहवीं शताब्दी के अंत तक। तो आप सभी लोगों के सिलेबस के अकॉर्डिंग बेस्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा?
सोलहवीं से मध्य उन्नीसवीं शताब्दी तक। ये आप लोगों के सिलेबस में इसका टाइम ड्यूरेशन उल्लिखित है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड। अगर हम लोग बात करें सिक्सटी टू नंबर का क्वेश्चन, सिक्सटी टू नंबर का क्वेश्चन ध्यानपूर्वक देखिए। क्वेश्चन है कि अजंता चित्र निर्माण में प्रथम रेखांकन किस रंग से किया गया है? हम्म, टेरावट, खड़िया, रामरज और लाल गेरू। तो सभी लोग जानते हैं कि जब अजंता में जो चित्रण देखने को मिलता है, पहले जो भी भित्तियां हमें तैयार करके मिलने के बाद, जो खड़िए से जो अंकन होने के बाद क्या होता था कि तूलिका से जो लाल रंग, और लाल रंग से क्या होता था कि ब्रश से रेखांकन किया जाता था, तो उसमें गेरू जो होता था, लाल रंग जो होता था वो गेरू होता था। तो राइट आंसर जो होता है वो लाल गेरू। हिरौंजी भी होता है, लाल रंग ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है ध्यान देंगे, वास चित्रण का प्रमुख तकनीकी विशेषता है। वास चित्रण का प्रमुख, यहाँ पर टेक्निक की बात कह रहा है, तकनीकी विशेषता है। तो आप सभी लोग जानते हैं कि रंग को बार-बार धोना, इसीलिए वास तकनीक में जो चित्र हमें देखने को मिलते हैं वो धुंधले आकार के में, धुंधले प्रभाव में देखने को मिलते हैं। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा थर्ड हो जाएगा, रंग को बार-बार धोना। नेक्स्ट क्वेश्चन 64 नंबर का क्वेश्चन है कि इनमें से किस माध्यम में पर्याप्त बंधक नहीं होता है? नहीं होता है oil colour, acrylic colour, dry paste और ऑयल पेस्टल। तो सभी लोग जानते हैं कि बंधक का जब भी प्रयोग किया जाता है पिगमेंट को पकड़ने के लिए, लेकिन ड्राई जो पेस्टल होता है ये सूखा होता है, जैसे आप लोग करते हैं तो उसके जो पिगमेंट है वो क्या, इसीलिए फिक्सेटिव का प्रयोग किया जाता है। तो इसमें बंधक नहीं होता है तो डाई पेस्टल में नहीं होता है। राइट आंसर जो हो जाएगा वो थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दृश्य कला के मूल रूप को आरंभ से सीखने के लिए सबसे पहले अभ्यास किसकी होनी चाहिए? <laughs> देखिए, दृश्य कला के मूल रूप को आरंभ से सीखने के लिए सबसे पहले अभ्यास किसकी होनी चाहिए? आप लोग तो ऐसे ही मार देंगे स्केचिंग, क्योंकि सर्वप्रथम जब आप एडमिशन लेते हो B F A M F A में, तो सर्वप्रथम आप लोगों को स्केचिंग ही सिखाई जाती है और खूब इस पे अंकन भी कराया जाता है। जितनी अच्छी आपकी स्केचिंग होगी उतना अच्छा आपकी ड्राइंग होगी, और सभी लोग कहते हैं। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो थर्ड हो जाएगा। ये सब क्वेश्चन तो आप लोग धुआं में उड़ा सकते हैं।
अजंता के पद्मपाणि बोधिसत्व चित्र में जो कबूतर है, कबूतर पृष्ठ भाग में चित्रित है, उसका रंग है। देखिए इस जब पृष्ठ भाग में जो आप लोगों ने देखा तो यहाँ पर कबूतर को क्या है कि सफ़ेद और नीले रंग में चित्रित किया गया है। आप लोगों ने जब पेंटिंग में देखा गया तो ऊपर के भाग में आ, इस को बहुत ही सुंदरता के साथ अंकित किया। आप लोग शायद इसकी डिटेल फुल नहीं देखे होंगे, जब इसकी फुल आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो राइट आंसर जो हो जाएगा थर्ड होगा, सफ़ेद और नीले रंग से निर्मित किया गया। कैटलॉग अगर आप लोगों को मिल जाए अजंता की तो आप लोग वहाँ से देख सकते हैं, अगर नहीं तो मैं आप लोगों को नेक्स्ट video में दिखाने की कोशिश करूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दृश्य कला अध्ययन में पर्सपेक्टिव अर्थात दूरी और निकटता, क्षय वृद्धि का ज्ञान प्राप्त होता है, तो किसमें? यहाँ पर ऑप्शन में दिया मानव शरीर अध्ययन में, बिल्कुल नहीं, इसमें दूरी और निकटता का शरीर कह रहा है कि मानव शरीर मतलब जो हम लोग पशु पक्षी अध्ययन नो, व्यक्ति चित्र नो, यहाँ पर क्या है लैंडस्केप, दृश्य चित्रण में, क्योंकि दृश्य चित्रण जो भी होता है वो पर्सपेक्टिव के ऊपर ही डिपेंड करता है, क्योंकि दूर की वस्तुएं छोटी, पास की वस्तुएं बड़ी, और यही छोटी और बड़ी दूरी और निकटता का जो ज्ञान ही होता है वही पर्सपेक्टिव होता है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो फोर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैंने कहा ना कि जो क्वेश्चन है आप लोग उड़ा देंगे और वैसा ही क्वेश्चन है, जो भी चैनल से जुड़े हुए हैं और जो भी प्रैक्टिस सेट देखे हुए हैं उनको कोई दिक्कत आएगा ही नहीं। सभी लोग जानते हैं कि मैं समय के अभाव के कारण कम ही टॉपिक आप लोगों को प्रोवाइड करता हूँ, लेकिन बहुत ही एथेंटिक और एग्जाम से एक दिन पहले जो आप लोगों को क्वेश्चन मैं पेपर कराया था उससे रिलेटेड ही चार क्वेश्चन, अगर एक पंद्रह क्वेश्चन में से आप लोगों को चार क्वेश्चन मिल जाए तो उससे बेस्ट क्या हो सकता है। और एग्जाम से पहले आप लोग देख लीजिए, और वो भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को सेम दिखाऊंगा कौन-कौन से क्वेश्चन, केवल एक पेपर से। निम्न में से किस गुफा में त्रिमूर्ति की मूर्ति है? सभी लोग जानते हैं कि एलिफेंटा आप लोग राइट करेंगे, ये क्वेश्चन मिस ही नहीं हो सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है 69 नंबर का क्वेश्चन है, इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। देखिए क्वेश्चन है कि 16वीं शताब्दी में कौन सा धर्म भक्ति आंदोलन के रूप में पश्चिम, याद रखिएगा पूर्व नहीं पश्चिम, उत्तर और मध्य भारत में लोकप्रिय हो गया था। सभी लोग जानते हैं कि पश्चिम में जैसे ही आप लोग जैन शैली का अध्ययन देखे होंगे, उसके बाद जैसे ही ये थोड़ी सी धूमिल होती है जैन शैली, उससे ही जैसे रिलेटेड आप लोगों को, जैसे आप लोग राजस्थानी में, मुगलिया में ये आप लोग प्रवेश करते हैं, तो आप लोगों ने देखा कि सोलहवीं शताब्दी में यहाँ पर क्या दे रहा है, सोलहवीं शताब्दी, और सोलहवीं शताब्दी का जो समय हमारा देखने को मिलता है वो कौन सा, जैसे आप लोगों ने राजस्थानी, मुगल, पहाड़ी, दक्कनी, ये जितनी भी टाइम पीरियड की बात करें उसमें आप लोगों ने जिससे रिलेटेड बहुत अधिक चित्रण देखने को मिला कलाकारों के द्वारा, तो वो भगवान श्री कृष्ण से रिलेटेड थे, उनके जीवन से रिलेटेड थे, और भिन्न भिन्न कलाकारों के द्वारा उनका अंकन भी देखने को मिलता है राजस्थानी शैली में। तो यहाँ पर जो सबसे बेस्ट ऑप्शन जो हो जाएगा और हंड्रेड परसेंट जो बेस्ट है या आप लोग कुछ भी कर सकते हैं, वो वैष्णव हो जाएगा, राइट आंसर फोर हो जाएगा। नेक्स्ट जो है, क्योंकि देखिए ये जैन शैली हुआ, ये सब धूमिल हो रहे थे, लेकिन सोलहवीं शताब्दी में जो धर्म उत्थान हुआ और कह भी रहा है पश्चिम, उत्तर भारत, मध्य में ये काफ़ी विकसित थे। यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छा question, Indian Society of Oriental Art के संस्थापक थे। यहाँ पर आप लोग याद रखेंगे Indian Society of Oriental Art. इसका राइट आंसर क्या दिया गया है, Ram Kinkar Baij, sister Nivedita, E B Haber और नंदलाल बोस। देखिए सर्वप्रथम हम लोग बात आप लोगों को वहां पर लेकर चलते हैं जहां पर आप लोग नहीं भी जानते होंगे और जो लोग जानते होंगे उनके लिए समझ में आ चुके आ जाएगा, मेरे हाईलाइटेड करते ही आप लोगों को तुरंत समझ में आ जाएगा। देखिए ये Indian Society of Oriental Art की जो फाउंडेशन होता है 1907 में, इसमें जिसका सबसे बड़ा योग्यता, सहभागिता, सदस्यता और जो कार्य करने वाले थे, इनमें जो भी कलाकार थे जिनके बारे में आप सभी लोग जानते हैं, वो थे अवनींद्रनाथ टैगोर थे, गगनेंद्रनाथ टैगोर थे, सिस्टर निवेदिता थी और भी सदस्य इसमें थे। लेकिन उन सदस्यों के बीच में से, यहाँ पर उन सदस्यों के बीच में से जो इनके संस्थापक में जो सबसे बड़ा रोल दिया गया, यहाँ पर ई जो अवनींद्रनाथ टैगोर दिया ही नहीं है, गगनेंद्रनाथ टैगोर दिया ही नहीं है, सिस्टर निवेदिता यहाँ पर दिया गया है। और इसमें सिस्टर निवेदिता इन संस्थापक में इनका भी योगदान था और वो सदस्य में थी। तो यहाँ पर जो बेस्ट ऑप्शन और राइट आंसर हो जाएगा वो सिस्टर निवेदिता हो जाएगा, राइट आंसर टू हो जाएगा। क्यों? आप सभी लोगों को मैंने बताया कि जिस समय ये सदस्यता, जिस समय ये संस्थापक हो रहे थे तो इसमें सिस्टर निवेदिता भी थी। तो अगर वो लोग नहीं थे और उनमें से कोई सदस्य है, जैसे कि कोई उत्तराधिकारी जैसे सदस्य नियुक्त किया गया, अध्यक्ष नियुक्त किया गया, अगर वो अध्यक्ष नहीं है तो उसका कार्यकाल सदस्य संभालता है। उसी प्रकार से अगर और भी कैंडिडेट नहीं दिए हैं लेकिन सिस्टर निवेदिता दिया है तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो सिस्टर निवेदिता राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब आप लोग ये पूछेंगे कि ये कहाँ से है, तो मैं आप लोगों को प्रूफ कह रहा हूँ, पूरी तरह से दे दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा, थोड़ा बड़ा कर दे रहे हैं। देखिए मैं बहुत ज़्यादा तो नहीं, बट जितने भी चीज़ को आप लोगों के सामने एनालिसिस कराऊं उसका हंड्रेड परसेंट प्रूफ मैं दूंगा और एथेंटिक दूंगा। गंगा अवतरण मूर्ति के दाएं भाग में किस विशाल का जानवर को दिखाया गया है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि ये कितना बेहतरीन गंगा अवतरण किया गया है, ये रिलीफ पे कितनी अच्छी रिलीफ इसका है। और बार-बार मैं आप लोगों को यहाँ पर समझाने की कोशिश करूँगा कि जो भी आप स्कल्पचर हो, पेंटिंग हो, रिलीफ हो, जो भी आप देखा करो उस पेंटिंग को बहुत ही ध्यान से देखा करो, क्योंकि उस पर आई थिंक बहुत सारे क्वेश्चन अब बन रहे हैं। और मैं बार-बार कहता हूँ कि किसी भी पेंटिंग को पहले अध्ययन करो, उसके बाद जब आप उसको पढ़ोगे तो आपकी एकदम माइंड सेट रहेगा। तो इसमें किस विशाल का जानवर को दिखाया गया है, तो सभी लोग जानते हैं विशाल का जो जानवर है वो हाथी है। नेक्स्ट 72 नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन कला का तत्व नहीं है? तो आप लोग सभी लोग जानते हैं कि इस क्वेश्चन को आप लोग 100% गलत तो करेंगे नहीं। रूप, रंग, पोत, छह विधि, तो ये छह विधि मतलब पर्सपेक्टिव तो है ही नहीं है। और ये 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 आप लोग तो उड़ा डाले होंगे, खा गए होंगे, खुश भी हो गए होंगे, क्वेश्चन देखे होंगे तो खुश हो गए होंगे। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने लोग तो खुशी में गलत कर जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 73 नंबर का क्वेश्चन कि लक्ष्मा गौड़ द्वारा रचित आदमी, औरत व पेड़, इसको भी क्वेश्चन को देख के बहुत ही खुश हो गए होंगे, आनंदित हो गया होगा कि ये तो तोड़ देंगे, तो ये क्या है? छापा चित्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन आप लोगों के सामने है कि अजंता की पद्मपाणि बोधिसत्व चित्र किस काल की है। और आप लोग जब अपना सिलेबस दिखेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी ऑब्जेक्शन हो सकते हैं, इस क्वेश्चन पे भी, इस क्वेश्चन पे भी ऑब्जेक्शन हो जाएंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर लगभग द्वितीय शताब्दी, लगभग सातवीं शताब्दी, लगभग पाँचवीं शताब्दी और लगभग प्रथम शताब्दी यहाँ पर दिया गया है। आप लोग अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग अगर जाएंगे तो इसका बेस्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो हो जाएगा पाँचवीं शताब्दी। किसकी? पद्मपाणि बोधिसत्व। लेकिन और भी जगहों पे जो आपको साक्ष्य मिलेगा वो सातवीं शताब्दी भी मिलेगा। तो इस क्वेश्चन पे भी ऑब्जेक्शन हो सकता है, लेकिन आप लोग हंड्रेड परसेंट आप लोग अपने कमीशन के अकॉर्डिंग अगर जाएंगे तो देखिएगा कमीशन इसी को राइट करेगा। ठीक है, तो आप लोग समझ चुके होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लघु चित्र राग मेघ, डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों के सिलेबस पे पुशअप किया है, सिलेबस को अगर जिसने अध्ययन किया है किस पहाड़ी शैली से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर है कांगड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन 76 नंबर का कि राजपूत लघु चित्र चित्रित किए गए थे शीशे पर, धातु की चादर पर, ओहो, कपड़े पर, हस्त निर्मित कागज पर। तो राजपूत जो चित्र थे वो कैसे चित्र थे? मिनिएचर पेंटिंग थी, लघु चित्र थे। और लघु चित्र क्या होते थे? छोटे छोटे। किस पे? Right answer four. Next question seventy seven number का क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन को मैं आप लोगों से एग्जाम से पहले कराया था और इसका व्याख्या भी मैंने दिया कि चौगान खेलती राजकुमारियां लघु चित्र किस चित्रकला से संबंधित है, और आप लोगों को डिफाइन भी किया था कि इनमें घोड़े पर सवार होकर कितनी राजकुमारियां पोलो खेल रही हैं। चौगान मतलब पोलो खेल रही हैं, और एक होता है चौगान खेलती हुई राजकुमारियां। लघु चित्र चित्रकला शैली संबंधित है किशनगढ़, जयपुर, बीकानेर या जोधपुर। तो ये कहाँ पर है? Right answer Jodhpur. आप लोगों को क्वेश्चन मिल गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कि जितने भी लोग प्रैक्टिस सेट मेरा देखे होंगे सभी लोग यस बोलेंगे, हाँ या ना। जितने भी लोग देखे हैं बोलिए हाँ या ना, और नहीं है तो उसका भी मैं प्रूफ दूंगा।
क्वेश्चन है कि मुगल लघु चित्रकला शैली का कलात्मक शिखर देखा जाता है जिसके शासनकाल में वह शासक था। तो मुगल लघु चित्रकला शैली का कलात्मक शिखर जो देखा गया वो जहांगीर का था। राइट आंसर थर्ड हो जाएगा। 79 नंबर का क्वेश्चन है कि प्रारंभिक मुगल लघु चित्र शैली पर देसी विषय वस्तु और चित्रकला शैली के साथ प्रभाव था। तो यहाँ पर प्रारंभिक जो लघु चित्र चित्रकला शैली पर, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, देसी विषय वस्तु और चित्रकला शैली के साथ प्रभाव था रूसी शैली का, अफ्रीकी शैली का, यूरोपीय शैली का या फारसी शैली का। तो राइट आंसर हो जाएगा फारसी शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चित्र निर्माण में जल से बार बार रंग को धोने की प्रक्रिया कहलाती है, तो इसको क्या कहते हैं? वास चित्रण कहते हैं, जो कि बंगाल शैली की सबसे उल्लेखनीय तकनीक मानी जाती है। राइट आंसर थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट 81 नंबर का क्वेश्चन है कि निम्न में से मंदिर का भाग नहीं है। यहाँ पर मंदिर का भाग आप लोग देख लीजिए कौन सा है। कलश मंदिर का भाग है, शिखर मंदिर का भाग है, गर्भगृह मंदिर का भाग है, हर्मिका, ये हर्मिका नहीं है तो है किसका? स्तूप पर। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82 कि नंदलाल बोस द्वारा चित्रित पार्थसारथी, इसको और किसने निर्मित किया था? अवनींद्रनाथ टैगोर ने भी किया था, का माध्यम है। तो इसको इन्होंने जल रंग की जो वाश टेक्निक थी उसमें बहुत ही मार्मिकता से इसको निर्मित किया था, तो यहाँ पर जल रंग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छी पेंटिंग है ये, जो बार बार आप लोगों को दिखाया भी गया है। क्वेश्चन है कि सबसे अधिक समृद्ध लुभावनी योजना जो एक असाधारण पांडुलिपि है शाहजहां के शासनकाल को, शाहजहां के रज्मनामा सभी लोग जानते हैं किसके शासनकाल की है, रज्मनामा, पादशाहनामा, हमजानामा, तूतीनामा और सब तो आप सभी लोग जानते हैं। तो ये पादशाहनामा किसके? Shahjahan. Right answer two. Next question कि निम्न में से अजंता की गुफा संख्या नौ का समय क्या है? तो नौ का समय क्या माना जाता है? द्वितीय शताब्दी। इसका टाइम जो है वो 200 ईसा पूर्व से लेकर तीसरी सदी ईस्वी तक मानी जाती है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में अपना शासन पुनः स्थापित कर हुमायूं दो फारसी चित्रकारों के साथ लाए वे थे, मीर सैयद अली और अब्दुल समद। राइट आंसर फोर हो जाएगा, पचासी का राइट आंसर फोर हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों कलाकार जो थे वो बेहजाद के शिष्य थे और इन्हीं से जिस समय निष्कासन के दौरान ये फारस में हुमायूं ने चित्रण भी देखा इनके साथ और कुछ कार्य भी किया, तो इनको अपने साथ लाए थे जब शासन सत्ता स्थापित किए भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 86 नंबर का क्वेश्चन, इनमें से किस चित्रकार ने कला भवन शांति निकेतन में कला की शिक्षा दी? तो कला की शिक्षा दी नंदलाल बोस, हुसैन, असित कुमार, नाम कुमार। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा नंदलाल बोस, क्योंकि जब इसकी स्थापना रविन्द्रनाथ टैगोर 1919 में करते हैं, किसकी? कला भवन की, तो इनको भी यहाँ पर कार्य करने के लिए आई थिंक आप सभी लोग जानते हैं उन्नीस सौ इक्कीस बाईस में इनको करते हैं, तो इनका जो दायित्व था बहुत इम्पोर्टेंट था और उसी में इनको अध्यक्ष के भी पद पर नियुक्त कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी का चित्रित मृदभांड किस विधि से बनाया गया है? तो सिंधु घाटी का जो चित्रित मृदभांड है किस विधि से बनाया गया है, आप लोग ध्यान दीजिएगा, चित्रित मृदभांड की बात की जा रही है और चित्रित मृदभांड, हमें मृदभांड बनाने की बात नहीं की जा रही है, यहाँ पर चित्रित मृदभांड बनाने की बात की जा रही है और किस विधि से बनाया गया है तो इस पर भी आप लोग जरा ध्यान दीजिएगा। कुम्हार की चाक, दबाने वाली मशीन, हस्त निर्मित या साधारण मिट्टी के उपकरण, आप लोग इस पे भी थोड़ा गौर कीजिएगा। अगर सिंधु घाटी के जो मृदभांड थे वो किस विधि से बनाए जाते थे, तो आप कुम्हार को तो हंड्रेड परसेंट मार देते, सही है, लेकिन जो चित्रित होता था, यहाँ पर चित्रित भी दिया गया है, तो चित्रित मृदभांड किससे बनाए जाते तो, तो हस्त निर्मित। इस दोनों भी, इस पे भी ऑब्जेक्शन आप कर सकते हैं और नहीं कर सकते हैं तो क्यों नहीं कर सकते हैं, जरा कमेंट बॉक्स में करके बताइएगा। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पर चित्रित मृदभांड कह रहा है, ध्यान से सुनिएगा, सिंधु घाटी का जो चित्रित मृदभांड है, बार बार मैं टैग कर रहा हूं चित्रित मृदभांड, अगर मृदभांड ओनली मृदभांड आता तो आपका आंसर क्या हो जाता? कुम्हार की चाक। लेकिन अब इस मृदभांड पर अलंकरण के भी साक्ष्य मिले हैं और वो क्या थे? चित्रित थे। मृदभांड सादे मृदभांड नहीं थे, चित्रित मृदभांड। और चित्रित मृदभांड किससे निर्मित किए जाते थे? तो हस्त निर्मित किए जाते थे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बात करें तो ऑब्जेक्शन वाले क्वेश्चन मैं डिफाइन करते चल रहा हूं, ध्यान से समझिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से किस रंग को फिक्स करने की जरूरत पड़ती है? किस रंग को फिक्स करने की जरूरत पड़ती है? जल रंग, ऑयल कलर, मोम रंग या ड्राई पेस्टल कलर। तो भैया सभी लोग जानते हैं कि ड्राई पेस्टल कलर को फिक्स करने के लिए फिक्सेटिव का प्रयोग करते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? फोर हो जाएगा। नेक्स्ट 89 नंबर का क्वेश्चन है कि कांगड़ा क्षेत्र में लघु चित्रकला पल्लवित एक विशिष्ट शासक के संरक्षण में वह है। स्वाभाविक से आंख बंद करके मार देंगे, खोज लेंगे कौन भैया, राजा संसार चंद दिए गए हैं, इन्हीं को हम टिक कर देंगे, क्योंकि कांगड़ा क्षेत्र में लघु चित्रकला जो पल्लवित हुई और इनको संरक्षित संरक्षण प्रदान किए गए राजा संसार चंद्र। नेक्स्ट, स्थिर चित्रण मतलब स्टील लाइफ की बात किया जा रहा है। वस्तु का आभासी गोलाई लाया जाता है। आभासी, यहाँ पर देख रहे हैं, आभासी लाया जाता है। किससे लाया जाता है? छाया और प्रकाश से। राइट आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जातक कथाओं का चित्र संग्रह है। आप लोगों को कोई समझने की बात नहीं होगी, बस तुरंत आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन में क्या दिया है? पीतल खोरा, लोमस ऋषि गुफा, अजंता गुफा, एलोरा गुफा। तो जातक कथाओं पर चित्रित जो सबसे अच्छी देखने को मिलती है वो अजंता में देखने को मिलती है। राइट आंसर थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर बात करें हम लोग कि गोवर्धन पर्वत को उठाते हुए कृष्ण एक मुगल लघु चित्र है, एक पांडुलिपि का जिसका नाम है, किस पे रिलेटेड है, किससे रिलेटेड है? आप लोगों को तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है, आप सभी लोग जानते हैं कि कितना बढ़िया ये क्वेश्चन है। कमेंट करके बता दीजिए, शायद मुझे नहीं आता है, बताइए आप लोग। गोवर्धन पर्वत आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, नहीं आएगा तो बता देंगे।
सिंधु घाटी का कौन सा स्थल वर्तमान में पाकिस्तान में अवस्थित है? देखिए बहुत इजी क्वेश्चन पूछे हैं यार, अगर नहीं बता दोगे इसलिए मैं पूछ रहा हूँ कि जरा देखें आप लोगों की उंगलियां काम करती हैं कि नहीं, और इसी के साथ लाइक का भी बटन दबा दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आप लोग कमेंट भी करेंगे कि सर इसका आंसर बता दीजिए, तो पहले जितने भी लोग आंसर चाहते हैं पहले लाइक कर दीजिएगा, इसीलिए मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। सिंधु घाटी का कौन सा स्थल वर्तमान में पाकिस्तान में अवस्थित है? क्योंकि देखिए अभी गला भी सूखने वाला है। राइट आंसर बताइए, आलमगीरपुर, लोथल, कालीबंगा और हड़प्पा। अब पूछ क्या रहा है कि सिंधु घाटी का कौन सा स्थल वर्तमान में पाकिस्तान में अवस्थित है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Harappa. Right answer four. Next question की बात करें कि निम्नलिखित में से कौन सी शैली दक्कनी शैली नहीं है? यहाँ पर गोलकुंडा, मालवा, बीजापुर और अहमदनगर ये है, ये एक स्वतंत्र जो है दूसरी शैली मानी जाती है, तो इसको मालवा को अलग कर लीजिए, राइट आंसर जो हो जाएगा टू। ये जितनी भी हैं बीजापुर, अहमदनगर, ये सभी दक्कनी शैली के अंतर्गत आती हैं, लेकिन मालवा नहीं आता है, ये अपना एक स्वतंत्र शैली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरे ये तो हड़प्पा में पाई गई पुरुष धड़ की मूर्ति जो राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली के संग्रह में है, किस पत्थर से बनाई गई है? आप लोग धड़ाक देना मार दिए होंगे, कई बार इसको बताया भी गया है, लाल बलुआ पत्थर। आपके सिलेबस में है, मेल टोर्सो देख लीजिएगा, उसमें देखिएगा मेल टोर्सो दिया गया है और स्टोन में भी निर्मित किया गया, किसमें, वो भी अगर आप लोग गए होंगे वहाँ पे तो कितनी सुंदरता के साथ निर्मित किया गया है और उस पर पॉलिश जो किया गया है बहुत सुंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से किस शैली में भारतीय और यूरोपीय शैली का मिश्रण है? क्या है? भारतीय और यूरोपीय शैली जब भी देखने को मिलती है तुरंत हम चल जाते हैं कहाँ पे? कंपनी शैली में। राइट आंसर टू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चोलकालीन नटराज की मूर्ति का काल है। देखिए सभी लोग जानते हैं कि यहाँ चोलकालीन नटराज की मूर्ति का काल कौन सा मानते हैं आप लोग? राइट आंसर क्या हो जाएगा? बारहवीं सदी। तुरंत अपने सिलेबस में जाइए और इसका टाइम आप लोग देख सकते हैं सही है कि गलत है। राइट आंसर फोर हो जाएगा। ट्वेल्थ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्या क्वेश्चन है भैया? क्वेश्चन है कि मूर्तिकार पीबी जानकीराम द्वारा बनाई गई मूर्ति गणेश में गणेश के हाथ में कौन सा वाद्य यंत्र है? तो गणेश जी के वाद्य यंत्र जो हैं वो शास्त्रीय संगीत आप लोग जानते भी हैं। यहाँ पर राइट आंसर जो है वीणा, बहुत ही सुंदर देखने को मिलता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से रेखाओं की परिपक्वता का दर्शन होता है। जी हाँ, रेखाओं की परिपक्वता का दर्शन बिल्कुल होता है। किसमें? मूर्ति कला में, बर्तन कला में, स्केचिंग में या संस्थापन। ये इंस्टॉलेशन भी देख रहे हैं आप लोग, बर्तन भी देख रहे हैं, मूर्ति कला, तो इनमें रेखाएं कहाँ पे देखने को मिलती हैं? बिल्कुल नहीं मिलती। तो परिपक्वता का दर्शन कहाँ पे होता है? स्केचिंग में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड। इसीलिए बार-बार यहाँ पे स्केचिंग से रिलेटेड क्वेश्चन बार-बार पुटअप किया जा रहा है। 100 नंबर का क्वेश्चन है कि अजंता की गुफाएं किस नदी के किनारे अवस्थित हैं? बहुत ही इजी क्वेश्चन, बाघोरा नदी, तुरंत ठोक दिए होंगे आप लोग हंसते हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन कंपनी शैली का केंद्र नहीं रहा? सभी लोग जानते हैं कि कंपनी शैली का जो मुख्य केंद्र था, मुख्य केंद्र क्या था? पटना था। क्यों पटना था? क्योंकि जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जो बड़े-बड़े अधिकारी थे उनकी जो आवास होती थी इसी पटना में होती थी। तो कंपनी शैली जो पनपी जिनके चित्रों के माध्यम से हमें देखने को मिलता है वो पटना ही था। लेकिन जैसे जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी भारत के भिन्न भिन्न प्रांतों में बढ़ती है तो ये पटना शैली भिन्न भिन्न जो अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी के जो अधिकारी थे वो भिन्न भिन्न क्षेत्रों में जब जाते हैं और भिन्न भिन्न क्षेत्रों में जैसे मान लीजिए कहाँ पर लाहौर में चले जाते हैं, दिल्ली में चले जाते हैं, लखनऊ में चले जाते हैं, बनारस में चले जाते हैं, मुर्शिदाबाद में चले जाते हैं, सतारा में चले जाते हैं, पूना में चले जाते हैं, इस तरह से बहुत बहुत क्षेत्रों में चले जाते हैं। तो जिन जिन क्षेत्रों में ये चले जाते हैं वहाँ पर ये शैली उनके साथ जाती है और इसीलिए जब ये शैली विकसित हो जाती है तो उसको हम लोग क्या नाम देते हैं? कंपनी शैली। पहले जहाँ पर ये विकसित थी इसीलिए इसको पटना भी शैली कहा जाता था, क्योंकि पटना में जब मुख्य थी। लेकिन जैसे ही पटना के अधिकारी जो ईस्ट इंडिया कंपनी के थे भिन्न भिन्न प्रांतों में जब जब फैलते हैं तो ये पटना शैली उनके साथ साथ फैल जाती है और इसका एक विस्तृत नाम होता है कंपनी शैली। तो राइट आंसर जो हो जाएगा, तो यहाँ पर पूछ रहा है कि नहीं रहा, मुर्शिदाबाद रहा, लखनऊ रहा, पटना रहा, मैसूर नहीं रहा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाल शैली की सर्वश्रेष्ठ पांडुलिपि कौन सी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोग हंसते से मार दिए होंगे प्रज्ञा पारमिता।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंगाल शैली की विशेषता थी, सभी लोग जानते हैं। ऑप्शन क्या चुनेंगे भैया? जल रंग से कार्य करना, हाथी दांत पर कार्य करना, इंक से काम करना, मोम से कार्य करना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जल रंग से कार्य करना, right answer A. Next question है, यहाँ पे बात कर लेंगे, चित्र यात्रा का अंत में किस शैली का प्रभाव दिखता है? Very very important point. इस चित्र को अवनींद्रनाथ टैगोर के द्वारा चित्रित करने का सबसे बड़ा माध्यम ये था कि जो हमारे भारत में जो यूरोपीय जो सभ्यता पनपी थी, जो चरमोत्कर्ष पे थी, उस पर एक करारा तमाचा था। और इसी चित्र के माध्यम से उन्होंने जो शोषित वंचित जो भी लोग थे उनको इससे दिखाने का और उनकी आंखों को खोलने का ये सबसे बड़ा उनका पेंटिंग था। क्योंकि जब ई बी हैवेल साहब ने अवनींद्रनाथ टैगोर को इस चित्र के माध्यम से मैं बताने की ये कोशिश कर रहा हूँ कि अवी ई बी हैवेल साहब ने जब अवनींद्रनाथ टैगोर को कहा कि यूरोपीय टेक्निक के अपेक्षा आप लोगों को अपनी शैली में विशेष ध्यान देनी चाहिए, और इसीलिए ई बी हैवेल को काफ़ी कटु का भी सामना करना पड़ा अंग्रेजों के द्वारा, क्योंकि ई बी हैवेल भारतीय कला के प्रति काफ़ी हृदय से आश्रित थे और यही कारण था कि उन्होंने जो अग्रणी कलाकार चुना और इसमें जो अपनी शक्ति साहस का जो विकास किए अवनींद्रनाथ टैगोर, तो उन्होंने इस पेंटिंग के माध्यम से दिखाया। और इसमें जो आप लोगों का बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा पहाड़ी और मुगल, क्योंकि हमारी जो राजस्थानी और मुगलिया जो शैली देखने को मिलती है उसमें बहुत सारी भारतीयता विषय वस्तु देखने को मिलती है, इसीलिए इसका बेस्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो फोर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोल गुंबज स्थित है, तो गोल गुंबज कहाँ पे है भैया? बीजापुर में स्थित है, राइट आंसर थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें हम लोग, क्वेश्चन है कि माध्यमिक स्तर पर कला को किन विषयों के साथ एकीकृत कर सकते हैं। ये देखिए आर्ट ऑफ टीचिंग के अंतर्गत ऐसे क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। अगर आप लोग जब टीचर बन जाएंगे तो आप लोगों को जब कार्य जब करते हैं तो उसमें तमाम प्रकार के आप लोगों के अनुभव देखने को मिलते हैं। तो आइए हम लोग सॉल्व कर लेते हैं पहले इसको। देखिए ये सबके अपने पर्सनल व्यू होते हैं ऐसे क्वेश्चनों को, जैसे आर्ट ऑफ टीचिंग को करने के। देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है कि माध्यमिक स्तर पर, माध्यमिक स्तर पर बात किया जा रहा है, कला को किन विषयों के साथ एकीकृत कर सकते हैं? एकीकृत कर सकते हैं। केवल भाषा, केवल विज्ञान, केवल गणित, कला को सभी विषयों के साथ एकीकृत किया जा सकता है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट, क्योंकि चाहे वो कोई भी विषय हो वहाँ पर इसका रूप आप लोगों को देखने को मिलेगा ही मिलेगा। इसीलिए चाहे आप लोग बीएड का कोर्स करते हो, डीएलएड का कोर्स करते हो, चाहे कोई भी कोर्स करते हो, चाहे इंजीनियरिंग का, वहाँ पर ड्राइंग जरूर सिखाई जाती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो राइट आंसर फोर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कला एकीकृत सीखने में, सीखने में यहाँ पे क्या आ रहा है, लर्निंग में कला को कहा गया है। तो कला एकीकृत सीखने में कला को कहा कहा है, किससे कला को सीखा जाता है? शास्त्रीय कला, लोक कला, शैक्षणिक उपकरण, परीक्षा विधि। तो एकीकृत सीखने में क्या होता है? उपकरण का प्रयोग होता है। राइट आंसर थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट आंसर जो क्वेश्चन है 108 नंबर का कि कला एकीकृत शिक्षा किसके विकास में मदद करती है? तो किसके विकास में मदद करती है? ये सर्वांगीण विकास में मदद करती है, चाहे वो संज्ञानात्मक हो, मनोप्रेरणा हो, चाहे भावात्मक कार्य, चाहे अपनी भावनाओं को किसी भी माध्यम में व्यक्त करने का सबसे अच्छा माध्यम जो है क्या है? कला है। राइट आंसर टू हो जाएगा। जरा सोच के देखिए, आप लोगों को सब कुछ क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप लोग अगर ये क्वेश्चन कर रहे हैं तो आप लोग आर्ट टीचर के हिसाब से सोचेंगे और बेस्ट से बेस्ट अपना बेस्ट सोल्यूशन जब देंगे तो आप लोगों को समझ में आने लगेगा, हाँ सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कला से जुड़ते समय, देखिए कला से जुड़ते समय शिक्षार्थी निम्नलिखित में से नहीं गुजरता। तो किससे नहीं गुजरता? रटना, सृजन और पुनर्सृजन, इससे गुजरता है। कार्य को करता भी है, बिगाड़ता भी है, बनाता भी है और अच्छे से ड्राइंग करके अपने कार्य को निर्मित भी कर ले जाता है। तो सभी लोग जानते हैं। तो ये अन्वेषण और प्रयोग बिल्कुल करता है। सोचना और कल्पना, आई थिंक सभी लोग सोचते हैं कि इस पे हम क्या इमेजिन बनता है, कोई भी इमेज बनता है, तो नहीं गुजरता है, तो रटना से नहीं गुजरता है इस कार्य में। तो राइट आंसर फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कला शिक्षा की नींव कैसे रखी जाती है। यहाँ पे देखिए, कला शिक्षा की नींव कैसे रखी जाती है, विशेष कर प्राथमिक स्तर पर।
तो प्राथमिक स्तर पर जो हमें जो नींव रखने को होती है वो पहले अपनी अभिव्यक्ति की जाती है किसके माध्यम से? रचना के माध्यम से। राइट आंसर क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा, क्या है भैया? हाँ, अब देखिए इमेज के माध्यम से क्वेश्चन पुट अप, जैसा कि आप लोग नेट जेआरएफ में देखते हैं, इसीलिए मैंने कहा कि आप लोग क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक देखिएगा। क्वेश्चन है कि कुतुब मीनार के निर्माण में लाल बलुआ पत्थर के अलावा किस सामग्री का इस्तेमाल किया गया है? तो कुतुब मीनार के निर्माण में किस सामग्री का इस्तेमाल किया गया है? तो यहाँ पर लाल बलुआ पत्थर में तो ये निर्मित ही है, साथ ही साथ जब कुतुब मीनार के ऊपर जैसे आई थिंक हम हमने गया है उसको देखा है, बट जो भी देखे होंगे समझते होंगे, जब कुतुब मीनार के जब ऊपरी शिखर पर आप जब जाएंगे तो वहाँ पर आप लोगों को संगमरमर का भी अंकन देखने को मिलता है। तो जो लोग देखे हैं वो तो जानते ही होंगे, आराम से समझ जाते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन ज़रा देख लेते हैं क्या क्या है। तो ग्रेनाइट है, ईंट है, संगमरमर है, सीमेंट है। तो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो संगमरमर है, क्योंकि उसके ऊपर ही जब नीचे से ऊपर की ओर जाएंगे तो वो पतला होता गया है और वहाँ पर जब देखेंगे तो आप लोग संगमरमर का भी प्रयोग देखने को मिलता है। जो लोग नहीं गए होंगे वो समझ गए होंगे। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि उस्ताद मंसूर द्वारा चित्रित तस्वीर पक्षी विश्राम पर बाज किस तरह से अंकित किया गया है? सभी लोग जानते हैं कि जहांगीर के शासनकाल में जो मंसूर जो थे वो प्रसिद्ध पक्षी चित्रकार, सॉरी पक्षी चित्रकार माने जाते हैं और उनके द्वारा जो भी चित्र देखे जाते थे, जो भी आ, सामने सदृश जो चित्र रह, रहते थे उन्हीं का वो अंकन करते थे। तो वो पक्षी चित्रकार थे, तो इसलिए वो रियलिस्टिक चित्र बनाते थे। तो ऑप्शन अगर देखें, आदिवासी शैली, लोक शैली, संगीत शैली, यथार्थवादी शैली, तो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो रियलिस्टिक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसकी शादी की बारात का चित्रण दी गई तस्वीर में दिया गया है? तो ये आप लोगों को इमेज के माध्यम से दिया गया है और आप लोगों को कराया भी सब क्वेश्चन गया है, इसीलिए मैं बताता हूँ। ये दारा शिकोह की बारात है जिसको हाजी मदनी ने निर्मित किया है, तो आप सभी लोग जानते हैं ये शाहजहां के शासनकाल का है, बहुत ही फेमस है। Right answer one. Next question है कि अजंता के फ्रेस्को शैली के चित्र पद्मपाणि बोधिसत्व किस भंगिमा में बना है? तो आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं इनकी भंगिमा, कैसे है? ये त्रिभंगिमा में है, तो राइट आंसर क्या है? फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंह शीर्ष लाइन कैपिटल के शीर्ष फलक पर जो घोड़े, सांड और हाथी के अलावा कौन सा जानवर दर्शाया गया है? तो यहाँ पर जो दर्शाया गया है ये आपसे पुटअप किया जा रहा है। तो यहाँ पर जो जानवर है ऑप्शन में दिया गया है सिंह दिया गया, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी में पाई गई नर्तकी की छोटी सी मूर्ति को बनाया गया है। तो सभी लोग जानते हैं कि इसको किस में बनाया गया है? कांस्य में बनाया गया। Right answer four. Next question क्या है? हाँ ये देखिए, ये भी क्वेश्चन आप लोगों को कराया गया कि दक्कनी लघुचित्र पोलो खेलते हुए चांद बीबी किस शैली से संबंधित है? तो सभी लोग जानते हैं किससे संबंधित है, गोलकुंडा से। Right answer first. इसमें देखिए ये राजकुमारी, ये राजकुमारी, ये राजकुमारी, ये राजकुमारी, ये राजकुमारी, ये लोग घोड़े पर सवार होकर पोलो खेलते हुए दर्शाई गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चोल शैली की कांस्य मूर्ति नटराज के ऊपरी दाएं हाथ में डमरू दर्शाया गया है, अर्थात दाएं हाथ में डमरू और ऊपरी बाएं हाथ में क्या दर्शाया गया है? तो यहाँ पर आप लोग देखें ये हाथ है और ये हाथ में तो डमरू और अग्नि को दर्शाया गया है। राइट आंसर क्या है? अग्नि। नेक्स्ट क्वेश्चन है तस्वीर में दर्शाए गए राजस्थानी शैली के चित्र को पहचाने जो साहिबदीन द्वारा चित्रित है। तो ये चित्र आप लोग देख रहे हैं, ये क्या है? रागनी मारू का चित्र है। राइट आंसर टू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मूर्ति शिल्प संथाल परिवार में किसकी मानवाकृतियां दर्शाई गई हैं? ऑप्शन के रूप में दिया गया है चार, तीन, पाँच और दो। देखिए यहाँ पर मानवाकृतियां की बात की जा रही है, मानव आकृति की बात। अगर हम लोग बात करें इसके कि प्राणियों की बात, तो आप लोग जानते हैं कि प्राणी अगर कहा जाए प्राणी, तो प्राणी इसमें चार हैं, लेकिन यहाँ पर मानवाकृति, मानव की आकृति की अगर बात दर्शाई गई है और ऑप्शन में दिया गया है चार, तीन, पाँच, दो, तो राइट आंसर हो जाएगा ए। अगर वो चार को टिक करेगा तो आप लोग ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, लेकिन जो मानवाकृति है वो तीन ही है, एक ये, एक पत्नी और एक बच्चा, और ये जो है कुत्ता है।
ये जो बहंगी में बैठाए गए हैं ये इनके बच्चे हैं और ये एक बहंगी है, इसमें सामान रखी गई है, इसको संतुलित करने के लिए ये क्या है, कांवड़ है, इसको बैठाया गया है और ये पुरुष है। यहाँ पे साथ में आ, अपने सिर पर बोझ ली हुई है महिला और यहाँ पर तो आई थिंक इसका आप सभी लोग क्वेश्चन सॉल्व कर चुके होंगे। तो 120 क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व कर लिया, अब लास्ट क्वेश्चन ख़त्म हो गया। तो इस प्रकार से 120 क्वेश्चन थे। अगर किसी भी क्वेश्चन में आप लोगों को डाउट हो और मैंने गलत बताया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, क्योंकि आप लोगों के भी राय जानने बहुत ज़रूरी है। ज़रा हम भी देखें कि कौन से क्वेश्चन पे आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। तो ये रहे एक छोटा सा इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन। अच्छे लगे तो कमेंट करिएगा, बुरे लगे तो भी कमेंट करिएगा, और अच्छे लगे तो चैनल को लाइक कर दीजिएगा, और बुरे लगे हों, आपको दिल को ठेस लगा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हम लोग इसी प्रकार से एक नेक्स्ट टॉपिक में मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।